आज के chart of the week के अंदर हम दो स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं। दोनों स्टॉक के जो चार्ट हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त बने हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये दोनों स्टॉक यहाँ से अच्छे पैसे बना के देंगे। और अगर मैं एक स्टॉक की बात करूंगा तो वहाँ पे जो चार्ट पैटर्न बना है उस पैटर्न के अंदर भी एक और चार्ट पैटर्न हमको यहाँ पे बनता हुआ नजर आया है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। DISCLAIMER है दोस्तों, ये जो वीडियो है इसके अंदर हम जितने भी स्टॉक के बारे में बात करेंगे ये सिर्फ एक एजुकेशन की मकसद से है, खरीदारी बिकवाली करने की हमारी कोई राय नहीं है। जो भी कुछ आपको करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर आप कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है और टेलीग्राम चैनल पे जितने भी स्टॉक दिए हैं सभी में हमारा टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अगर मैं दिखाऊं आपको यहाँ पे तो ये ग्लेनमार्क फार्मा का था और यहाँ पे 633 के ऊपर हमने ग्लेनमार्क फार्मा को खरीदारी करने के लिए कहा था। टारगेट 675 का, SL 610। और आप देख सकते हो कि इस सप्ताह जबरदस्त 675 से भी ऊपर अपना ग्लेनमार्क फार्मा जाके आया है, तो इसके अंदर अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे देखिए LNT है, LNT के अंदर हमने खरीदारी करने के लिए कहा था और जो टारगेट था पहला 2310 का था जो कंप्लीट हो चुका था। सेकंड टारगेट 2400 का है जो भी आना बाकी है और 2365 रुपये के आसपास का अपना फ्राइडे का हाई है। अगला स्टॉक अगर मैं आपको बताऊं हमारे टेलीग्राम चैनल पे तो यहाँ पे ये मिंडा कॉर्प था, असेंडिंग ट्रायंगल चार्ट पैटर्न का breakout हुआ है, तो अभी स्टॉक में अपना SL है 275 का, वो हिट हुआ है नहीं, तो इसको भी होल्ड करना है। तो अगर आप टेलीग्राम चैनल के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, ज्वाइन हो सकते हो। लास्ट ये टाटा मोटर का था, यहाँ पे ये पेनेंट पैटर्न बना है और इसके अंदर 560-65 का हमारा पहला टारगेट था जो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। सेकंड टारगेट 600 का है, तो अभी भी स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे ये हमने NH Narayana Hrudayalaya का चार्ट डाला था 874 पे, तो स्टॉक अपना 950 रुपये जाके आया है, इसमें टारगेट कंप्लीट है। ये कोपरन का चार्ट है, कोपरन के चार्ट के ऊपर हमने 159 के ऊपर खरीदारी करने के लिए कहा था, 177 का टारगेट था, 150 का SL था, तो ये भी अपना टारगेट हिट हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। KI industries का 1H का चार्ट है, स्विंग ट्रेडिंग के लिए था, इसमें अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका। ये राम रतन का था, 255 का टारगेट था इसमें, तो आप देख सकते हो लास्ट वीक बहुत शानदार तेजी आई, इसमें भी अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका। तो इस तरह के जो भी स्टॉक के चार्ट हमको नजर आते हैं हम स्टॉप लॉस टारगेट के साथ अपने टेलीग्राम पे अपडेट कर देते हैं, तो ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। अब आज के चार्ट ऑफ the week के अंदर जो पहला स्टॉक है हमारे पास में, स्टॉक का नाम है Texmaco rail and engineering limited. और अगर हम फ्राइडे के दिन की अगर स्टॉक के भाव की बात करें, क्लोजिंग भाव 67 रुपये 60 पैसे हमारा फ्राइडे का क्लोजिंग भाव है। लगभग 4% की तेजी हमको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो जो स्टॉक है अपना वो एक स्मॉल कैप के अंदर आता है, 2174 करोड़ रुपए का इस स्टॉक का मार्केट कैप है। तो चलते हैं चार्ट पे, किस तरह का चार्ट हमको लग रहा है टेक्समैको रेल का वो देख। अब देखें दोस्तों, सबसे पहले हम जो चार्ट देख रहे हैं टेक्समैको रेल का वो मंथली चार्ट देख रहे हैं। मंथली चार्ट के अंदर हाई लो वह हम इसका जो प्राइस एक्शन है वो जानने की कोशिश करेंगे। तो जो सबसे पहले हाई था अपना टेक्समैको रेल का वो यहाँ पे था 155 रुपए का।
तो अपने पास में ये 155 का हाई है जो 2015 में बनाया था, और लो बनाया हमारे पास में वो लगभग इसका 14 रुपये का बना है जो कोविड के दौरान का बना है। और अगर यहाँ पे आप प्राइस एक्शन को देखेंगे ना तो हाई लगाने के बाद में स्टॉक एक डाउन ट्रेंड के अंदर आया था और लगातार लोअर लो एंड लोअर हाई बने थे। तो यहाँ पे ये लोअर लो एंड लोअर हाई बने, आप देख सकते हो जो मैंने मार्क कर दिया है। और अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो हाई था इस हाई के नीचे स्टॉक नहीं गया है और अपना लास्ट का जो स्विंग हाई था उस स्विंग हाई के ऊपर स्टॉक निकलने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे जो एक डाउन ट्रेंड चला रहा था टेक्समैको रेल के अंदर वो यहाँ पे खत्म होता हुआ नजर आ रहा है और एक अप ट्रेंड की शुरुआत इस स्टॉक के अंदर होने वाली है। अब देखें दोस्तों मंथली चार्ट देख रहे हैं, मंथली चार्ट के अंदर यहाँ पे मैंने एक ट्रेंड लाइन बना दी है और ये जो ट्रेंड लाइन बनाई है ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है। और यहाँ पे अगर मैं आपको नजर डालूं तो एक बार रेजिस्टेंस, दो बार रेजिस्टेंस, तीन बार रेजिस्टेंस हो चुका था अपना इस ट्रेंड लाइन का। और यहाँ पे देखो कंसोलिडेशन के बाद ये breakout हुआ। इस breakout के बाद में यहाँ पे रिटेस्ट भी अपना ये स्टॉक कर चुका है और रिटेस्ट के दौरान यहाँ पे ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न बना है ये अपना एक मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न बन चुका है जिसके हाई के ऊपर भी स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। तो इस तरह से इस ट्रेंड लाइन जो लगातार पहले एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी उसका breakout, breakout के बाद उसका रिटेस्ट हो चुका है। तो रिटेस्ट के बाद हमको क्या नजर आ रहा है कि अब अपना स्टॉप लॉस मिल चुका है कि भैया अब स्टॉक इससे नीचे जाने वाला नहीं है। तो जहां पे रिटेस्ट हुआ है इस रिटेस्ट के लेवल के नीचे हमें लगता नहीं है कि टेक्समैको रेल चला जाएगा। अब हम यहाँ पे वॉल्यूम की बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम नजर आ रही होगी कि जब से कोविड के दौरान का जो लो बना है ना 14 रुपए का, उसके बाद की ये वॉल्यूम रही। भाई मैं आपको बात बताऊं, इतनी शानदार वॉल्यूम बहुत कम देखने को मिलती है किसी स्टॉक के अंदर, और ऐसी वॉल्यूम जिस स्टॉक के अंदर अगर हमको देखने को मिली है निश्चित तौर पे उस स्टॉक को मल्टीबैगर बैगर बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो मैं तो टैक्स रेल के ऊपर बहुत बुलिश हूँ और आप खुद देख रहे होंगे जितने भी रेलवे स्टॉक है सब बहुत अच्छे चल रहे हैं। और ये स्टॉक था जिसमें अभी पैसे बना के नहीं दिए, तो एक कंसोलिडेशन था, कंसोलिडेशन का यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न बना है जिसका breakout हमको इस सप्ताह टैक्स रेल के अंदर होता हुआ नजर आ रहा है। तो वॉल्यूम भैया बहुत जबरदस्त है इस स्टॉक के अंदर। अब हम यहाँ पे बात करते हैं चार्ट पैटर्न की कि कौन सा चार्ट पैटर्न हमारा टेक्समैको रेल के अंदर बना है। तो यहाँ पे मैंने एक नेकलाइन बना दी है और ये ब्लू कलर की हमारी नेकलाइन है। और पैटर्न की बात करूंगा तो ये हमारे पास में एक लेफ्ट शोल्डर हो गया, लेफ्ट शोल्डर के बाद में ये पूरा अपने पास में हेड हो गया, हेड के बाद ये राइट शोल्डर हो गया। इस तरह से वीकली चार्ट के ऊपर टेक्समैको रेल के अंदर एक inverted head and shoulder chart pattern बना है। और इस सप्ताह ये वाली कैंडल थी जो एक breakout कैंडल है और ये breakout एक वॉल्यूम के साथ में हमको इस स्टॉक के अंदर होता हुआ नजर आया है।
अब हम यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करने वाले हैं। तो टेक्समैको रेल के लिए जो 65 रुपये का लेवल है वो एक रेजिस्टेंस का लेवल है। यहाँ पे देख सकते हो ये रेजिस्टेंस रहा, ये रेजिस्टेंस रहा, breakout हुआ, यहाँ पे सपोर्ट बना, ये फिर से ब्रेकडाउन हुआ, तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था जिसका भी breakout हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पे पूरे पैटर्न की बात करूंगा तो भाई कौन सा चार्ट पैटर्न बन रहा है, तो ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर की तो हमने बात कर चुके थे। अगर मैं पूरे पैटर्न की बात करूंगा तो इस तरह से हमको एक rounding bottom chart pattern Texmaco rail के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। और देखिए दोस्तों, आपको स्टॉक को होल्ड करना होगा, थोड़ा टाइम देना होगा और मुझे पूरा विश्वास है कि ये स्टॉक अपना जो हाई था 155 रुपये का, यहाँ तक के टारगेट जरूर देने वाला है। और अगर मैं यहाँ पे शॉर्ट टर्म के टारगेट की बात करूंगा तो पहला टारगेट हमको ये 90 रुपये का बनेगा। 90 के बाद में हमको यहाँ पे 110 रुपये का ये नेक्स्ट टारगेट इस तरह के इसके अंदर आते हुए नजर आएंगे। स्टॉप लॉस रखना है आपको 50 रुपये का वीकली क्लोजिंग बेसिस का। तो ये था हमारा पहला स्टॉक। अब हम सेकंड स्टॉक पर चलते हैं। आज का जो सेकंड स्टॉक है हमारे पास में चार्ट ऑफ the week का, वो एक ऑटो एंसिलरी स्टॉक है। स्टॉक का नाम है फेडरल मोगुल गोदजे इंडिया लिमिटेड। और फ्राइडे के दिन बहुत शानदार तेजी आई स्टॉक के अंदर, 11% की तेजी हमको देखने को मिली है। और जो स्टॉक का भाव है 368 रुपये क्लोजिंग भाव है। और अगर मैं मार्केट कैप की बात करूंगा, 2050 करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, एक स्मॉल कैप कंपनी है। और यहाँ पे जो अपनी फेडरल मोगुल गोदजे जो कंपनी है एकदम डेट फ्री कंपनी है। यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ 8 करोड़ का इस कंपनी के ऊपर कर्ज है। प्रमोटर की होल्डिंग जितनी होनी चाहिए थी मैक्सिमम 75% की, उतनी इस स्टॉक के अंदर है। और अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो ये अपने जितने भी पीयर्स है उसके मुकाबले यहाँ पे सस्ती मिल रही है। अगर मैं यहाँ पे पी की बात करूंगा तो जो इंडस्ट्री पी है वो लगभग 27 का है और हमारा फेडरल मोगुल का 20 का है। तो इस तरह से यहाँ पे जो सेकंड स्टॉक है चार्ट ऑफ the week का फेडरल मोगुल। अब हम इसके वीकली चार्ट पर चलते हैं। अब देखिए दोस्तों, एक छोटी सी गुजारिश है आपसे, हम इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो इस वीडियो को देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। हम सिर्फ 500 लाइक का टारगेट रखते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस वीडियो को 500 लाइक जरूर कर देंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले हम वीकली चार्ट देख रहे हैं फेडरल मोगुल का, और जो अपना हाई है लगभग यहाँ पे 665 रुपये का इस स्टॉक का हाई है, और जो लो बना है वो यहाँ पे 202 रुपये का बना है। और इस 202 रुपये के लो के बाद में यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेशन हुआ है और इस कंसोलिडेशन के दौरान यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न बना है। और आप देख सकते हो कि इससे पहले बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं थी, लेकिन यहाँ पे जो बॉटम बनता हुआ नजर आ रहा है इस स्टॉक का, तो यहाँ पे बीच बीच में हमको अच्छी वॉल्यूम इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। और जो अपने फ्राइडे की जो कैंडल बनी है इस वीक की, वो भी एक वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे breakout दिया है। अब मैं यहाँ पे चार्ट पैटर्न की बात करता हूँ तो जो चार्ट पैटर्न बना है, जिस तरह से भी हमने टेक्समैको रेल के अंदर देखा inverted head and shoulder chart pattern बना था, ठीक ऐसा ही चार्ट पैटर्न हमको फेडरल मोगुल के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। ये हमारे पास में लेफ्ट शोल्डर हो गया, लेफ्ट शोल्डर के बाद में ये अपने पास हेड हो गया, हेड के बाद में राइट शोल्डर हो गया। और फ्राइडे की हमारी ये कैंडल रही, जो अपनी नेकलाइन थी, इस नेकलाइन के ऊपर हमको ये breakout होता हुआ इस स्टॉक के अंदर नजर आया है। और मैं आपसे अभी थोड़ी टाइम पहले वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि पैटर्न के अंदर पैटर्न बन रहा है, तो अगर आप यहाँ पे अच्छी तरह से फेडरल मोगुल के चार्ट को देखोगे तो जो अपना राइट शोल्डर है, राइट शोल्डर के अंदर भी हमको एक inverted head and shoulder chart pattern बनता हुआ नजर आ रहा है। तो मैं भी वो आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे पास इसका लेफ्ट शोल्डर, ये पूरा हेड और हेड के बाद में राइट शोल्डर हो गया। तो इस तरह से अपना जो राइट शोल्डर बना है उसके अंदर भी एक inverted head and shoulder chart pattern बना है जिसका breakout हुआ है। और अगर मैं डे चार्ट दिखाऊंगा ना आपको तो डे चार्ट के अंदर ये आपको और भी अच्छी तरह से दिखाई देगा। तो यहाँ पे मैंने अब डे चार्ट कर दिया है, तो डे चार्ट में देख सकते हो आप ये अपना लेफ्ट शोल्डर हो चुका है, लेफ्ट शोल्डर के बाद में हेड और हेड के बाद में राइट शोल्डर बना है। तो इस तरह से यहाँ पे डे चार्ट में भी inverted head and shoulder chart pattern का breakout होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर मैं टारगेट की बात करूंगा तो बहुत बड़े टारगेट इस स्टॉक के अंदर आने वाले हैं, तो वो हम टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर देंगे, तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लेना। हम यहाँ पे एक मूविंग एवरेज लगाने वाले हैं, तो जो चार्ट करेंगे वीकली चार्ट करेंगे, वीकली पे हम यहाँ पे 200 EMA लगाने वाले हैं, क्योंकि जो 200 EMA है ना वो इसके लिए एक लक्ष्मण रेखा का काम करती है, या तो कभी सपोर्ट का काम करेगी या कभी ये रेजिस्टेंस का काम करेगी। तो इस समय ये रेजिस्टेंस का काम कर रही थी जिसका ये breakout दे चुका है और बहुत बार ये सपोर्ट का काम किया है। तो चलिए हम 200 EMA को आपको दिखाते हैं। अब देखिए चार्ट के अंदर हमने 200 EMA लगा दिया है और जो 200 EMA है ना वो अपना जो ग्रीन कलर की लाइन है वो आपको नजर आ रही होगी। तो जरा चार्ट में देखेंगे, देखिए दो बार ये रेजिस्टेंस लिया है 200 EMA का, और यहाँ पे देखेंगे एक बार, दो बार, और इस 200 EMA के पास में हमको एक कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आ रहा है जिसका breakout दिया है। तो अगर हम पिछले 2 साल की बात करें तो 2 साल के अंदर फेडरल मोगुल ने कम से कम यहाँ पे 4 से 5 बार इस 200 EMA का रेजिस्टेंस लिया है जिसका breakout होता हुआ नजर आ रहा है, और इससे पहले ये हमेशा सपोर्ट का काम किया है, तो वो हम आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पे आप देखें अपने पास में 18-19 के अंदर ये लगातार इस 200 EMA का सपोर्ट रहा, फिर स्टॉक ऊपर गया है। इसके बाद 2016 में देखिए स्टॉक नीचे आया, इस 200 EMA का ही सपोर्ट लेके स्टॉक वापस ऊपर गया है। तो दो बार हमको यहाँ पे सपोर्ट के लेवल मिल चुके हैं। अब हम और देखते हैं इस चार्ट के अंदर कि कितनी बार ये हमको सिनेरियो मिला है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस चार्ट के अंदर तो हमको 2000 लगभग 13 और 14 के अंदर इस 200 EMA का ये सपोर्ट नजर आ रहा है। तो यहाँ से लगभग 1.5 से 2 साल इस 200 EMA के पास कंसोलिडेशन होता रहा स्टॉक, और 120 रुपये का स्टॉक यहाँ पे 480 रुपये हो चुका है। और देखते हैं कितनी बार यहाँ पे इस फेडरल मोगुल ने इस 200 EMA का सपोर्ट लिया है। हमें फिर से 2010 के अंदर यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है और ये अपना ये सपोर्ट रहा। तो आप देख सकते हैं कम से कम 4 से 5 बार हमको इस 200 EMA का सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पे हमको क्या देखने को मिल रहा है कि जब भी स्टॉक अपना इस 200 EMA के पास आता है हमेशा सपोर्ट लेके ऊपर जाता है। इस बार ब्रेकडाउन हुआ और 4 से 5 बार रेजिस्टेंस लिया, उस रेजिस्टेंस का यहाँ पे breakout दे चुका है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि फेडरल मोगुल का स्टॉक यहाँ से अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। तो इस तरह से दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हमने दो स्टॉक के बारे में बात करी और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर इस वीडियो को लाइक करें व शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।